प्रिपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें हिंदी फिल्मों में कश्मीर की घाटियों को कई सालों तक दिखाया जाता रहा है इसी वज़े से ये एक लोगप्रियप परियटन स्थल्म बन गया है इस जगह के अलावा आप और कहा स्नोबोर्डिंग का मज़ा उठा सकते हैं क्योंकि देश के अधिकांश भाग में तो गर्मी होती है बाइकर्स और परवतारोईयों को लगदाह का परवती इलाका बहुत पसंद आता है लोगों का मानना है कि जनसकार नदी राफ्टिंग के लिए सर्वश्रेश्ट अफ़सर प्रदान करती है इमाले परवत शंकला से सजाई ये खूब सूरत राज्य सच में भारत की शान है एक्स्प्लोर की इस शंकला में मैं आपको इस अद्बुद राज्य को और खरीब से दिखाऊँगा जम्मू और कश्मीर की यात्रा मैंने शीत कालीन राजधानी जम्मू से शुरू की जम्मू में कई इतिहासिक समारक हैं जिसे हर इतिहास प्रेमी को देखना चाहिए जब देश के कई हिस्से भीशड गर्मी में चुलसते हैं तब भी यहाँ पर शीतलता बरकरार रहती है फिर मैं श्रीनगर की ओर निकल पड़ा जो जम्मू से 286 किलोमेटर दूर उत्तर में स्थित है मैंने श्रीनगर में प्रसिद शिकारे में बैठ कर डल जील की सेर की और जील के आसपास थे कई उत्यानों का दौरा किया मेरा अगला पड़ाव था गुलमर्ग श्रीनगर से मैं श्रीनगर गुलमर्ग सड़क द्वारा बारा बला पहुंचा अलाकि श्रीनगर और गुलमर्ग के बीच सिर्फ 56 किलोमेटर की दूरी है पर सारे रास्ते कड़ी सुरक्षा जाच के कारण काफी देर हो जाती है लेकिन आपको इस जाच में जरूर सहो कि कई छोटे छोटे रास्ते हैं जहाँ पर आप पैदल टहच सकते हैं ट्रक्षा के बीच टहलने के लिए ये एक सबसे बेहतरी जगा है गुलमर्ग में सबसे पहले आप कॉंडोला की सवारी का आनन दे सकते हैं इसे केबल कार भी कहा जाता है और ये उन लोगों को पसंद आता है जिनने उचाई और रोमान्चत प्रवरितियां पसंद हैं गुलमर्ग में गुंडोला दुनिया भर में सरवाधिक उचाई पर स्थित हैं पर जो लोगों उचाई से डरते हैं उन्हें भी एक बार इसकी सवारी करनी चाहिए क्योंकि जैसे जैसे आप उपर की उचाईओं से दिखने वाले नजारे आपके दिन को सुकून पहुँचाएंगे इस केबल कार की सवारी के जरीए आप गुल्मर की उचाईओं पर स्थित जगाओं पर जा सकते हैं यहां से धरती बिलकुल सबेद, निर्मल और अद्पुट नजर आती है इस केबल कार का निर्माण 1998 में मशूर फ्रांसीसी केबल कार निर्मादा पुमू ग्लास्थी ने राज सरकार के सहोग से किया था स्कीन का मज़ा लेने के लिए स्कीन करने वाले अपरवाद पहार की धलानों को पसंद करते हैं पीक सीजन में हजारों परियाटक यहां गोंडोला की सवारी का आनंद लेने पहुंचते हैं गुल्मर की केबल कार सवारी कॉल्यटकों को कांग दूरी तक ले जाती है जो समुद्र दल से दस हजार फ्रीट की उचाई पर स्थित हैं कांग दूरी के बाद गोंडोला मुझे चोदा हजार फीट की उचाई पर ले गया यहां कापी ठंड थी और मैंने जम कर पर्व का मजा लिया सोनमर के खुबसूरत हरे भरे मैदानों और थाजिवास क्लेशे का नजारा देखिए हुआ